दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ साड़ी दोस्तों फट गया है साड़ी को रिफू करना है कैसे रिफू की जा साड़ी रिफू कैसे करें इस वीडियो में आप लोगो देखने को सीखने को मिलेगा नमस्कार दोस्तों मैं लिवन पढ़नी था आप लोगो मेरे च भी रहे जिसी तरह है कुछ तरह है इस तरह से आपका किसी नुकिला चीज जाता है तो आप यहां स्रमोट सागिल में कभी चाटते हैं वक्त भी इस तरह खाज खाज लग जाता ना तो इसके जलते हैं फट जाता है तो इसको आप कैसे ठीक किजिएगा इसको रिफू करना है दोस्तों तो आए इस वीडियो में आप लोग देखते हैं सिकते हैं तो यह आप दिखाए देगा वह ठीक नहीं लगता है दोस्तों इसलिए वह तरीका सही नहीं है आए इस वीडियो में हम सही तरीका बताते हैं और इसमें बहुत काफी ग्राग का पसंद है दोस्तों तो क्या करना है दोस्तों आप इसमें पेपर तो लेंगे इस सारी का क्या करें दोस्त यह कागज में इसके साथ पाले इसको हम बेठाते हैं इसको हमको बहुत इस्टेप बाइस्टेप और इसी तरीका से मैं बता रहा हूं कि इस तरह जो आपका डिश्टाफ हो जाता है तो कि इस तरह से आप इसको रिप्टू कीज़ेगा देखें यह हो गया अभी क्या करना है दोस्तों घृ यह साड़ी का उल्टा तरप यह सिधा त्रफ ठीक है oh क讲 और यह पेपर को में नीचे में रखनें ठीक हो कर शका aunधर से बेठाना पड़े आपकर इस तर wtar न बेठाते है ठीक है ओर सूता मेंने चींग लगा दिया है जो मेंचिंग देए यह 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 अलग अलग रंग है तो मगर सूता एकी रंग लिया है वह यह हलका ब्लाइक के लिया है ठीक है इसको पाली चारों त्रह घुमा देंगे इसको आप इस तरसे हम घुमाते हैं इस तरसे बीठाना साम इढ़ा इस तरसे कटा हुआ है इस तरसे करना है पाग्स कितना कटा हुआ है या फटा हुआ है इतना तक मेरिया ये निया और देखिए यह पो गया और यह सो टालने से भी यह फटा लुए अब आप कोई दिकत नहीं हुआ है यह तरह कोई यह पोजिशन तो यह अमने आप दोनों सामने सामने जैसा पोजिशन था उस तरह बेड़ी आठी है अब को दिकत कोई नहीं हो अभी क्या करना है अभी हमको और आप सलाइं हमको इस तरह से यह मैसीन है बड़ा मैसीन है हंड्रेट तिरी है इसको जैसे यह सूज को जैसे हम दाबेंगे उसलाइं पिछे तरह होगा मना पु कुछ नहीं देख था बड़का दो कुछ नहीं कर रहा हो अपने आप पीछे तरव आ रहां रहा है तो यह तरिका है और साळी को मैं आप रीपू कर रहा हूं जो आगे पीछे करके यह मेरा रिपू पुरा जितना तो फटा हुआ था यह समुचा मैंने पुरा बहुत बेतर ढंग से रिपू हो गया दोस्तों कर यह निकाल करके अब देखेंगे हो गया तो चैपर को हम निकाल देंगे कि अपर को निकाल दें कारी का टुकड़ा गब्रा जो भी एस्टा था उसको मैंने काट करके निकाल दिये इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों वजिदी साड़ी हलका खींच लेता है तो क्या करेंगे वह आयरेन चला देंगे ताकि क्या हुआ वह मेरा प्लेन और नया की तरह जखास देखने को लगे इसलिए आयरेन कर दिया वीडियो देखने के लए बहुत ध्हने बाद इस एक झो brings यहाया जरूर कीज़गा में बहुत सारा नोलेज इस वीडियो इस चैनल में आपको मिलते रहेगा क्योंकि मैं दोस्तों एक ही साल से टेलरिंग काम कर रहा हूं जो भी नोलेज है इस चैनल में डालता रहूंगा और आप सीख करके बहुत कुछ जान सकते हैं और आपने घर पर यूज कर सकते हैं दोस् बीडियों फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार